एसडीएस कैटेगरी के बाद जो है इस टाइम पे सबसे ज़्यादा जो एडवर्टीजमेंट आ रही है वो पैकेज वालों की आ रही है कि भाई हमारे तो मज़े हो गए, आपको कोई फीस पे करने की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई जीआईसी पे करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी पे करने की ज़रूरत नहीं है, आपका वीज़ा लग जाएगा। तो इस वीडियो में देखेंगे कि क्या आप पैकेज करते रहे हैं। मैंने कभी भी पैकेज को क्रिटिसाइज नहीं किया है, हर एक का अपना अपना सिस्टम होता है, हर एक का अपना अपना बजट होता है, उस हिसाब से चलता है। लेकिन इस वीडियो में क्या पैकेज इस टाइम पे आपको करना चाहिए, क्या पैकेज करना सही है या नहीं है, इसको प्रॉपरली डिटेल में डिस्कस करूंगा। वीडियो को एंड तक देखिएगा। उससे पहले हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि इस पे आपको ऐसी ही लेटेस्ट एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने को मिलती है। जब हम पैकेज वर्ड यूज़ करते हैं तो बहुत से साउथ के हमारे ऐसे व्यूअर्स हैं जिनको ये वर्ड कभी सुना ही नहीं होगा, लेकिन अगर हम पंजाब, गुजरात या हरियाणा की बात करें, यहाँ पे ये सिस्टम बहुत ज़्यादा फेमस है। इसमें आमतौर पे क्या किया जाता है कि स्टूडेंट को कहा जाता है कि आपका सारा कुछ हम पे करेंगे, आपने वीज़ा के बाद पैसे देने हैं। तो इसमें सबसे बड़ा कैच क्या होता है? सबसे बड़ा कैच ये होता है कि आपको ये लगता है कि जो कंसल्टेंट है वो आपकी फीस अपने पॉकेट से पे कर रहा है, लेकिन बेसिकली वो क्या होता है कि प्राइवेट कॉलेजेस हैं, बहुत से ऐसे कॉलेज हैं जिनके लिए मैं कई वर्ड यूज़ करता रहता हूँ, अब यहाँ पे नहीं यूज़ कर रहा हूँ। तो ऐसे कॉलेज हैं जो कॉलेज नहीं होने चाहिए बेसिकली, उन कॉलेजेस में आपकी एडमिशन करवाई जाती है, उनकी फ़ीस बेसिकली बाद में दी जाती है। तो इसीलिए आपको कहा जाता है कि हम अपनी जेब से अपनी फ़ीस जो है आपकी वो पे कर रहे हैं। तो उन कॉलेजेस की फ़ीस जो है जो किया जाता है आपका उसमें एडमिशन में। उसके बाद आपका सारा प्रोसेस चलता है। अगर आपका वीज़ा आ जाता है, आप वीज़े के बाद जो है पैसे पे करते हैं, जिसमें चार पाँच लाख का कंसल्टेंट का जो है मार्जिन होता है। चार से पाँच लाख मिनिमम कह रहा हूँ ये अमाउंट में, तो मिनिमम चार से पाँच लाख का उसका मार्जिन होता है, यानी कि जितना कुल खर्चा आया होता है उससे वो चार से पाँच लाख इंक्रीज करके वो आपसे लेता है। तो ये पैकेज का मोटा मोटा होता है। अब ठीक है, पैकेज आप कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन क्या इस सिचुएशन में जब एसडीएस कैटेगरी को उन्होंने कह दिया है कि एसडीएस कैटेगरी हमने जो है वो बंद कर दी है, और दूसरा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, उसके साथ साथ अगर आपने डीएलआई चेंज करना है तो आपको फिर से फाइल लगानी होगी। तो ऐसी सिचुएशन में जिस तरीके की चेंजेस Canada में हुई हैं, तो क्या पैकेज करना वाकई ही इस टाइम पे वो सही बात है, क्या ये अक्लमंदी वाली बात है? तो तीन चीज़ें हैं जिसको आपने कंसिडर करके चलना है। अगर ये तीन चीज़ों से आप सेटिस्फाई हैं तो आप अभी भी पैकेज कर सकते हैं। सबसे पहला, ये पहले भी होता था, पैकेज वाले स्टूडेंट जो होते हैं सौ में से दस, पंद्रह, बीस स्टूडेंट्स का वीज़ा आता है, इससे ज़्यादा वीज़ा नहीं आता है। वो कल भी सच था, आज उससे भी ज़्यादा सच है, क्योंकि अब जो है, अब तो ये है कि बिल्कुल ही उन्होंने स्टूडेंट ही बहुत कम लेने हैं, इसीलिए उन्होंने एसडीएस कैटेगरी जो है वो बंद की है। तो अब जो वीज़ा आने के चांसेस हैं अंडर पैकेज, क्योंकि आपका प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन होगा, वो ऐसे कॉलेजेस हैं जिन कॉलेजेस का कोई भी आ, नहीं ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है, उनका कोई ऐसा सिस्टम ही नहीं है, तो उन कॉलेजेस में एडमिशन लेने के बाद आपके वीज़ा चांसेस बहुत कम है। तो अगर आप ये रिस्क ले सकते हैं तो आप बहुत बढ़िया है, आप पैकेज कर सकते हैं। दूसरा, अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे पहले जब किसी का पैकेज में वीज़ा आ भी जाता था तो वो स्टूडेंट क्या करता था, एक सेमेस्टर लगा के या साथ के साथ अपना कॉलेज चेंज कर लेता था, क्योंकि जो भी प्राइवेट कॉलेज में उसको एडमिशन दिलाया जाता है उस कॉलेज का work permit नहीं होता है, तो वो work permit ना होने की वजह से वो अपना कॉलेज चेंज कर लेता था, ऐसे कॉलेज में चला जाता था जिसका work permit होता है। लेकिन अब जो रूल आया है जिसके अकॉर्डिंग आप अगर डीएलआई चेंज करते हैं तो आपको फिर से फाइल लगानी होगी। तो अगर आप पैकेज करते हैं, आपका वीज़ा आ भी जाता है तो भी आपको दोबारा से फाइल, आपने एक पहली फाइल लगाई, पैकेज किया, उस फाइल का वीज़ा आया, लेकिन अब जब आपने, क्योंकि आपको कॉलेज चेंज करना ही पड़ेगा, अगर आप उसी कॉलेज में पढ़ते हैं तो आपको work permit नहीं मिलेगा, तो आपको स्टडी करके वापस आना पड़ेगा। स्टडी भी एक ऐसे कॉलेज में जिस कॉलेज का कोई भी आ, कुछ नहीं है, उस कॉलेज में कुछ नहीं है, दो कमरों का कॉलेज होता है, तो ऐसे कॉलेज में स्टडी करके आपको वापस आना पड़ेगा। तो लेकिन अगर आप कॉलेज अब चेंज करना चाहते हैं वो पॉसिबिलिटी नहीं है, आपको फिर से फाइल लगानी पड़ेगी, जो फिर से वही चीज़ है आपको फिर से करना पड़ेगा और वीज़ा चांसेस फिर से बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे। तो अगर ये दूसरी कंडीशन में भी आप तैयार हैं तो आप अपना जो है वो कर सकते हैं। इसके बाद कुछ स्टूडेंट ऐसा करते थे कि वहाँ पे पैकेज पे चले जाते थे, लेकिन वहाँ जाते ही वो अपनी स्टडी विड्रॉ कर लेते थे और एलएमआईए के साथ वर्क करना शुरू कर दिए कर देते थे। अब वो भी बंद हो चुका है। क्यों बंद हो चुका है? आईआरसीसी इस टाइम पे सबसे ज़्यादा इस चीज़ पे स्ट्रिक्ट है कि कोई भी अगर वहाँ पे स्टडी वीज़ा पे गया है, अगर वो स्टडी नहीं कर रहा है, उसने अपना कुछ चेंज कर लिया है, तो उस स्टूडेंट का, उस पर्सन का डेपोर्टेशन जो है वो हंड्रेड परसेंट है, उसको डिपोर्ट किया ही जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ अगर आप एलएमआईए की बात कर भी लें तो एलएमआईए वैसे भी बंद हो चुका है। एलएमआईए अब लेना, इस सिचुएशन में लेना, 20, 25, 30 लाख रुपया खर्च करके लेना सबसे बड़ी भूल है। अगर आप एलएमआईए की बात करते हैं, चाहे स्टडी ड्रॉप करके करते हैं, चाहे किसी भी स्टेज पे आप एलएमआईए लेके वहां पे work visa लेते हैं, तो अब वो एक सही फैसला नहीं है। तो अब आपका ये रास्ता भी बंद हो गया है कि आप वहाँ पे स्टडी पे जाएं, पैकेज पे जाएं, वहाँ पे जाए जाके स्टडी ड्रॉप कर दें और उसके बाद आप एलएमआईए पे work permit पे चले जाएं। मैं आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट गारंटी देता हूं, जब भी आर आईआरसीसी ने आपके रिकॉर्ड देखा, उसने पकड़ लिया कि आप कॉलेज में नहीं पढ़ रहे हैं, जहां पे भी आप होंगे वहीं पे जाके आपको उठा के वापस India भेज दिया जाएगा। तो इस चीज़ का पंगा आपने नहीं लेना है। तो ये तीन ऐसी चीज़ें थी जो मुझे लगता था कि अब पैकेज के रास्ते में बहुत बड़ा ये दिक्कत कर सकती हैं। अगर ये तीन कंडीशंस आपको पूरी लगती हैं, आपको ये लगता है कि इन तीन कंडीशन का आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप ये रिस्क ले सकते हैं, तो आप अब भी पैकेज कर सकते हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता कि 99.99% स्टूडेंट्स को या उनके पेरेंट्स को ये चीज़ें मंजूर होंगी। तो इस टाइम पे पैकेज करना सबसे बड़ी भूल है, उस तरफ आप मत जाइए। प्रॉपरली अपना प्रोफाइल बढ़िया कीजिए, बढ़िया कॉलेज में एडमिशन लीजिए। अगर पूरी फीस पे नहीं कर सकते हैं तो आधी फीस के साथ अपनी फाइल लगाइए। Canada का स्टडी वीज़ा एक सही रास्ते की से लीजिए और अपनी स्टडी कंप्लीट करके वहाँ पे अपना फ्यूचर देखिए। ये मेरी आपको रिकमेंडेशन है। इस वीडियो को मैक्सिमम टू मैक्सिमम शेयर कर दीजिए ताकि बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जो इस चीज़ में, इस ट्रैप में फंसने जा रहे हैं, वो बच सकें। इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर क्वेश्चन है तो नीचे लिख दीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। Rajveer Chahal, thank you so much.